Yes students, now come to the C part. C part में आपको क्या गिवन है? It takes one by two minute to cook one dosa. Everybody like dosa, सबको पसंद है। It is a South Indian food and also the fast food. ठीक है, तो एक डोसा को पकने में आधा मिनट लग रहा है। ओके, वन बाय टू यानी कि आधा मिनट लग रहा है। How many dosas can be cooked in one by four hours? आपसे पूछा जा रहा है कि कितने डोसा पक सकते हैं वन बाय फोर आवर्स में। अब एक तरफ तो बेटा मिनट की बात हो रही है कि एक, एक डोसा जो है वो हाफ मिनट में पक रहा है, और दूसरी जगह आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि वन बाय फोर आवर्स में कितने डोसा पकेंगे। नंबर ऑफ डोसा आपको बताने हैं कितने पक सकते हैं। So now little bit confusing, क्योंकि एक तरफ तो मिनट है और दूसरी तरफ आवर्स। तो व्हाट वी विल डू, हम क्या करेंगे, इस कंफ्यूजन को पहले दूर करेंगे। ठीक है, वो कैसे दूर होगी? अगर हमारे पास यूनिट सेम आ गई then it will be very very easy for us to solve the question. तो सबसे पहले बेटा हमने यूनिट को सेम बनाना है। अगर ये मिनट है तो फिर आवर को भी या तो मिनट में चेंज कर लो, दोनों तरफ मिनट होना चाहिए, या फिर दोनों तरफ आप सेकंड में ही चेंज कर लो। मिनट को भी आप क्या करो, सेकंड में चेंज करो, और आवर को भी आप सेकंड में ही चेंज करो। ओके, सो देखिए सबसे पहले इसका रिलेशन समझिएगा। रिलेशन समझिए, वन आवर में कितने मिनट होते हैं? Yes students, okay, one hour में बेटा आपके पास सिक्सटी मिनट होते हैं। ओके, वन आवर में सिक्सटी मिनट होते हैं। नाउ वन मिनट में आपके पास सिक्सटी सेकेंड होंगे। ठीक है, ये रिलेशन आपने पढ़ा है, क्लास थर्ड से आप पढ़ते आ रहे हो। वन आवर में सिक्सटी मिनट होते हैं और वन मिनट में सिक्सटी सेकेंड होते हैं। If I go for hours to direct second, यानी कि अगर मुझे आवर से सीधा, अ, आंसर जो है सेकंड में चाहिए तो मुझे क्या करना पड़ेगा? What I will do now, I will multiply sixty with sixty. Why? क्योंकि एक घंटे में हमारे पास सिक्सटी मिनट आ रहे हैं, ठीक है, और एक मिनट में सिक्सटी सेकंड है। अगर सिक्सटी मिनट को ही सिक्सटी सेकंड से मल्टीप्लाई कर दें तो हमारे पास टोटल रिजल्ट क्या निकल के आएगा बेटा, सेकंड में आएगा। So what you will get, you get three six zero zero second, it means three thousand six hundred second. ठीक है, एक घंटे में 3600 सेकेंड होते हैं। ठीक है, क्योंकि 1 मिनट में 60 सेकेंड है तो 60 मिनट में कितने सेकेंड हो जाएँगे, आप मल्टीप्लाई कर दीजिए। ठीक है, ज्यादा का पूछा जा रहा है तो मैंने आपको पहले भी बताया था, जहाँ पे बात ज्यादा की होती है वहाँ पे हम मल्टीप्लीकेशन करते हैं, जहाँ पे एक, एक की बात हो रही है, एक का पूछा जा रहा है तो वहाँ हम डिवीजन करते हैं। ठीक है, तो एक मिनट का पता है, 60 मिनट का निकालना है तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। आई होप यहाँ तक क्लियर है आपको रिलेशन। अब आ जाइए बेटा क्वेश्चन पे, ये देखिए इसका सॉल्यूशन। नाउ क्वेश्चन क्या था कि it takes one by two minute to cook one dosa, तो एक डोसा को पकने में आधा मिनट लग रहा है। How many dosas can be cooked in 1 hours, तो एक वन बाय फोर आवर्स में कितने डोसा पक सकते हैं। स्टार्टिंग कहाँ से करेंगे इसकी, सबसे पहले हमने कंस्ट्रक्शन कैसे करनी है स्टेटमेंट की, देखिए time taken by one dosa, तो कितना टाइम लग रहा है, पहले तुम यही बताएँगे कि एक डोसा को पकने में कितना टाइम लग रहा है। ठीक है, बाद में ही निकाल पाएँगे ना कि कितने डोसा पक रहे हैं वन बाय फोर आवर में। पहले तो हमें यही बताना पड़ेगा कि कितना टाइम लग रहा है एक डोसा पकने में। सो, क्या आ रहा है ये equal to one by two minute. अब बेटा मिनट को चेंज कर देंगे सेकंड में, जो अभी हमने रिलेशन पढ़ा था। ठीक है, ताकि हम, हमें कैलकुलेशन करने में कोई प्रॉब्लम ना हो और कोई हमारे आंसर में कोई मिस्टेक ना हो। तो 1 मिनट आपको पता है 60 सेकंड के इक्वल होते हैं। If we multiply half with the 60 second, you will get the answer in the second. So 2 will be divided by 60 at 30. ठीक है, 30 पे डिवाइड हो जाएगा, यू गेट 30 सेकेंड। तो हमारे पास ये आ गया, हमने मिनट को तो कर दिया सेकंड में चेंज। अब हम बात करेंगे वन बाय फोर आवर्स की। ठीक है, if now we will talk about one by four hours. Dosa cooked in one by four hours. अब इसको हमने सेकंड में चेंज करना है। Now 1 hour equal to 60 minute and 1 minute is equal to 60 second, ये अभी आप पढ़ चुके हैं। Now what you will do, one by four hours को चेंज करना है डायरेक्टली सेकंड में। तो डायरेक्टली सेकंड में करने के लिए मैंने आपको क्या बताया था, hour to second, 60 multiply by 60, अभी बताया था ना आपको रिलेशन। तो one by four multiply by sixty multiply by sixty, तो 4 को हम क्या कर देंगे 60 से divide, you will get 15। 4 15 जा 60 होता है। ठीक है, आप बेटा साइड में डिवाइड करके भी देख सकते हैं, रफ में 60 को यहाँ पे रखेंगे और 4 को बाहर। ठीक है, रफ में करके देख सकते हैं मार्जिन ड्रॉ करके। So now what you will do, 15 will be multiplied with the 60 and you will get the 900 second. तो आपके पास जो निकल के आया वो 900 सेकेंड निकल के आया। तो आ, जो हाफ मिनट था वो 30 सेकेंड में कन्वर्ट हो गया, वन बाय फोर आवर आपका 900 सेकेंड में कन्वर्ट हो गया।
अब आपकी जो कन्वर्जेंस है वो क्या आ गई, प्रॉपर आ चुकी है, यूनिट्स आपके पास सेम है, सेकंड सेकंड में आ रहा है। अब हम क्या करेंगे, दोनों की डिवीजन करेंगे, ठीक है। वन बाय फोर का बेटा पूछा जा रहा है, वन बाय फोर में कितने डोसा पक सकते हैं, तो वन बाय फोर का, फोर के अकॉर्डिंग हम नाइन हंड्रेड सेकंड को पहले लिखेंगे, then we will put the division sign and then thirty, यानी कि नाइन हंड्रेड जो है वो थर्टी से डिवाइड हो जाएगा, तभी हमारे पास निकल के आएगा आंसर। ओके, तो हमने यहाँ पे इसको डिवाइड करके दिखाया है और डिवीजन इसकी बहुत इजी है, आप कर सकते हैं, ठीक है। हमारे पास जो आंसर आया है क्वोशेंट, क्वोशेंट जो है वही आंसर है, यानी कि थर्टी डोसा निकल के आए हैं। ठीक।